दोस्तों जब भी मैं अपने वीडियो के कमेंट सेक्शन को रीड करता हूं तो वहां पर एक प्रॉब्लम सभी क्रिएटर का होता है। वो प्रॉब्लम क्या होता है कि सब कोई मुझे मैसेज करता है कि भाई हमारा चैनल डेड हो चुका है, मेरे चैनल पर व्यूज नहीं आता है, मैं अपने चैनल पर 500, 1000, 2000 वीडियो अपलोड करता हूँ लेकिन मेरे चैनल पर व्यूज नहीं आता है। दोस्तों ये प्रॉब्लम सभी क्रिएटर का है। तो आज की इस वीडियो में आपको एक सीक्रेट बताऊंगा जो कि आप अपने डेड चैनल को कैसे दोबारा ग्रो कर सकते हैं। दोस्तों पहले मैंने अपने चैनल पर यूज किया, मेरे चैनल पर भी पहले ये प्रॉब्लम था जो कि 100, 200, 300 व्यूज था, लेकिन आज मेरे चैनल पर आप जाकर देख सकते हो सारे वीडियोस में अराउंड 10,000 व्यूज आता है, 10,000, 12,000, 15,000, 20,000, 25,000, यहाँ तक बीच बीच में मेरा वीडियो वायरल भी हो जाता है। जबकि बहुत सारे वीडियोस में अपना जो कि बोल करके वायरल किया हूँ, जो कि इस वीडियो को वायरल करूंगा और उस वीडियो को वायरल कर दिया हूँ, तो मेरे चैनल पर अभी वीडियो वायरल हो रहे हैं। लेकिन दोस्तों यहीं मैं अगर अपने चैनल को पहले अगर आपको दिखाऊं तो पहले यहाँ पर देखो आप लोग, ठीक है, मैं आपको अपने मोबाइल स्क्रीन में यहाँ पर आपको दिखाता हूँ जो कि मेरे चैनल का पहले क्या हाल था। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, यूट्यूब एप्लीकेशन को निकालता हूँ, आपके सामने पहले दिखाता हूँ, उसके बाद आपको बताऊंगा जो कि आप अपने डेड चैनल को दोबारा कैसे ग्रो कर सकते हैं। और हंड्रेड परसेंट काम करता है, मैं अपने चैनल पर किया हूँ उसके बाद आपको बोल रहा हूँ, ठीक है। तो पहले यहाँ पर देखो, यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ Creator search 2.0। आप यहाँ पर देखते हैं मेरा चैनल यहाँ पर ओपन हो चुका है, जो कि अभी आप लोगों के सपोर्ट और प्यार से एक लाख इकचालीस हज़ार का फैमिली कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। और यहाँ पर देखते हैं मेरे चैनल पर साठ हज़ार सब्सक्राइबर था, लेकिन फिर भी मेरे व्यूज क्या था, पहले आप लोग यहाँ पर देखिए। यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, वीडियो वाला सेक्शन पर जाता हूँ और यहाँ पर थोड़ा सा मैं स्क्रॉल कर लेता हूँ आपके सामने, ठीक है। यहाँ पर चलिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रॉल कर लेता हूँ। तो यहाँ पर देखो दोस्तों, मेरे चैनल पर यहाँ पर ज्यादा दिन मैं आपको नहीं बोल रहा हूँ, छह महीना पहले यहाँ पर देखो, तो छह महीना पहले जो वीडियो अपलोड करता था मैं अपने चैनल पर, मुझे खुद समझ में नहीं आ रहा था कि मैं कौन सा वीडियो अपलोड करूं, क्योंकि मेरे भी साथ वो प्रॉब्लम था जो आप सभी के साथ जो प्रॉब्लम चल रहा है। किसी को लग रहा है कि मेरा चैनल डेड हो चुका है, मेरे चैनल पर व्यूज नहीं आ रहा है, तो मुझे भी ये कभी ना कभी लग रहा था, मुझे भी डिमोटिवेशनल फील होता था। आप यहाँ पर देखो दोस्तों, मैं अपने चैनल पर लगभग तीन साल काम कर चुका था और तीन साल मेहनत करने के बाद अगर उस चैनल पर सौ पचास दो सौ व्यूज आए तो कैसा लगेगा। तो मेरे साथ कुछ ऐसा हो चुका था। आप यहाँ पर देख सकते हो। जबकि दोस्तों यहाँ पर देखो सात महीना छह महीना पहले अगर मैं आपको दिखाऊं तो मुझे खुद नहीं समझ में आ रहा था कि मैं अपने चैनल पर कौन सी कैटेगरी का वीडियो डालूं, कौन सा वीडियो डालूं। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैं पहले इंट्रो का वीडियो डाला, मतलब बहुत सारे वीडियो अलग अलग टाइप का वीडियो अपलोड किया, एक्सपेरिमेंट करके देखा, लेकिन फिर भी कोई रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा था। यहाँ पर देखते हैं व्यूज कितना था, देख सकते हैं यहाँ पे आज से छह महीना पहले इस वीडियो में तीन सौ तेरह व्यूज है, दो सौ तेरह व्यूज है। यहाँ पर देखते हैं सिर्फ यहाँ पे एक सौ उनचास व्यूज है। अब दोस्तों इतना मेहनत करने के बाद अगर वीडियो बनाता है कोई, अपलोड करता है, और लगभग वो बंदा अगर तीन साल से काम कर रहा है उसके बाद अगर वीडियो अपलोड करता है तो अगर डेढ़ सौ व्यूज आता तो आपको कैसा लगेगा। तो मेरे साथ कुछ इस प्रकार का यहाँ पर सीन था। आप यहाँ पर डेढ़ सौ व्यूज, दो सौ व्यूज इस प्रकार से मेरा पहले व्यूज आता था, आज से पांच महीना छह महीना पहले। लेकिन दोस्तों अगर मैं आपको अभी का वीडियो दिखाऊं तो यहाँ पर देखो, मैं आपको अभी का वीडियो दिखाता हूँ, ठीक है। मैं सर्च करता हूँ दोबारा Creator search 2.0, यहाँ पर चैनल को निकालता हूँ, वीडियो वाला सेक्शन पर जाता हूँ। यहाँ पर देखो अभी मेरे वीडियोस का व्यूज देखो अराउंड दस हजार आपको सभी वीडियोस पर मिलेगा। तो क्यों आता है, आखिर मैं अपने चैनल को कैसे फिर से ग्रो किया? जबकि दोस्तों बहुत बड़े बड़े क्रिएटर का कहना है कि अगर आपका चैनल डेड हो जाता है तो आपको दोबारा दूसरा चैनल बना लेना चाहिए, लेकिन मेरा ये कहना बिल्कुल गलत है। दोस्तों आप दोबारा चैनल मत बनाओ, दोस्तों आप सोच के देखो, अगर कोई चैनल पर आप दो साल तीन साल से मेहनत कर रहे हो, अगर दोबारा न्यू चैनल क्रिएट करते हो तो फिर से आपको जीरो से स्टार्ट करना होगा। तो जीरो से स्टार्ट करने से बेहतर है अगर आपका कोई एक पुराना चैनल है, उसमें कुछ सब्सक्राइबर बेस है, तो उसी में जीरो से स्टार्ट करो, क्या दिक्कत है। तो आज की इस वीडियो में आपको जो सीक्रेट बताने वाला हूं, इस सीक्रेट से आपका चैनल अगर डेड हो चुका है, अगर आपको लगता है डेड हो चुका है, तो आप उस चैनल को दोबारा ग्रो कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आपका चैनल डेड नहीं हुआ है, बल्कि हुआ क्या है कि आपको उतना एक्सपीरियंस नहीं हुआ है कि आपको कैसे वीडियो बनाना है, कैसे आपका वीडियो रैंक करेगा, यूट्यूब पर आप कैसे सक्सेस होंगे, यूट्यूब पर आप अपने चैनल पर किस प्रकार का वीडियो अपलोड करेंगे जो आपका ऑडियंस देखेगा, आपको ये अभी तक पता नहीं चला है, आपको पूरी तरह से आपको जानकारी नहीं हुआ है। दोस्तों मुझे भी लग रहा था कि मैं पूरी तरह से एकदम सक्षम हूँ, मैं अच्छा वीडियो बना रहा हूँ, अच्छे से वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, सारा चीज़ मुझे नॉलेज है, फिर भी मेरा वीडियो वायरल क्यों नहीं हो रहा, मुझे भी लग रहा था। लेकिन मुझे कुछ ऐसे चीज़ें थे जो कि मुझे पता नहीं था, तो मैंने सारा चीज़ यूट्यूब से ही सीखा हूँ। उसके बाद आज मैं जो भी वीडियो अपलोड करता हूँ अच्छा खासा व्यूज आता है। दोस्तों आपको सबसे पहले अगर आपके माइंड में लग रहा है कि मेरा चैनल डेड हो गया, तो आपको ये भ्रम को निकाल देना है कि आपका चैनल डेड नहीं हुआ है, ठीक है। जो बोल रहा है डेड हो चुका है तो पहले उससे पूछो कि आपका जितना सब्सक्राइबर किया उतना व्यूज आ रहा है। तो पहले अपने माइंड से ये निकाल दो कि आपका चैनल डेड हुआ है। अब आपको अपने चैनल को ग्रो कैसे करना है ये मैं आपको बताता हूँ। अगर आपके वीडियोस पर अगर 150 व्यूज आ रहा है, 50 व्यूज आ रहा है या फिर 200-300 आ रहा है, तो आपको अपने चैनल पर व्यूज कैसे लाना है, चैनल पर व्यूज बढ़ाना कैसे है, तो अब मैं आपको ये बताता हूं। तो दोस्तों आपका चैनल चाहे जितना भी पुराना हो, जितना भी मतलब पहले का है, लेकिन आपको क्या करना है, आज के बाद आपको जीरो से स्टार्ट करना है। आपको समझना है कि मैंने चैनल बिल्कुल नया क्रिएट किया हूं, लेकिन आपको काम करना है पुराना ही चैनल पर, ठीक है। लेकिन आज से आप अपने माइंड में बैठा लो कि मैं अपने चैनल पर आज से स्टार्ट कर रहा हूं, ठीक है। आपको क्या करना है, स्टार्टिंग में चैनल पर जिस प्रकार से वीडियो अपलोड करते हैं लोग, अभी तक आपने अपने चैनल पर जो भी काम किए तो उस मेहनत को आप सोच लो कि मैं ट्रेनिंग में था, यानी कि मैं ट्रेनिंग दे रहा था। अब से मैं जो काम करूंगा अपने चैनल पर वो मेहनत से करूंगा, अब मैं लोगों के लिए करूंगा और मेरे चैनल का ग्रोथ के लिए करूंगा। तो, तो अब से आपको क्या करना है, मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स बताऊंगा जिसके मदद से अपने चैनल को ग्रोथ में फिर से बदल सकते हो। अगर आपके चैनल पर व्यूज नहीं आ रहा था, आपका चैनल बिल्कुल फ्लैट है, तो आप फिर से ग्रोथ में बदल सकते हो। तो आपको पहला ट्रिक क्या करना है, आज से आप एक चीज प्रण लो जो कि मैं अपने चैनल पर कंटिन्यू डेली वीडियो अपलोड करूंगा। आज से पहले अगर आप दो दिन गायब थे, तीन दिन गायब थे, चार दिन गायब थे, सप्ताह दिन गायब थे, तो वो भूल जाओ। पहले आप ट्रेनिंग में थे, आप सीख रहे थे यूट्यूब पर, अब आपको पूरा नॉलेज हो चुका है जो कि कैसे वीडियो अपलोड भी करना है, कैसे थंबनेल भी लगाना है, कैसे क्या होता है, सारा चीज आपको नॉलेज हो चुका है। आज से स्टार्ट करो, दोबारा स्टार्ट करो उसी चैनल पर। आज से पहले एक पहला प्रण लो जो कि मैं वीडियो डेली अपलोड करूंगा। अब दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे लोग बताएंगे कि मनोज दे डेली अपलोड नहीं करता है, तो उसको मत देखो दोस्तों, उसका चैनल ग्रो हो चुका है। अगर वो पंद्रह दिन में भी वीडियो अपलोड करेगा तो उसका वीडियो चल जाएगा, उसका वीडियो रैंक कर जाएगा, ऑडियंस उसको पहचानता है, ऑडियंस सर्च करके देखेगा उसके वीडियोस को। तो आज से आपको पहला प्रण लेना है कि मैं डेली वीडियो अपलोड करूंगा। डेली वीडियो अपलोड करने से होता है बहुत कुछ होता है। यहाँ पर देखो, पहले पाँच छः महीना पहले मैं अपने चैनल पर डेली वीडियो अपलोड नहीं किया करता था, किसी दिन गायब था, दो दिन गायब था, तीन दिन गायब था, बीच बीच में वीडियो अपलोड किया करता था। क्यों? क्योंकि दोस्तों मेरे चैनल पर व्यूज ही नहीं आता था।
व्यूज अगर नहीं आता तो वीडियो अपलोड करने का भी मन नहीं करता है। लेकिन आज से आपको वो प्रण ले लेना है कि व्यूज आए ना आए, बंदा देखे ना देखे, लेकिन फिर भी मैं वीडियो डालूंगा। अगर एक भी व्यूज आए फिर भी मैं डालूंगा वीडियो। तो पहला आपको प्रण लेना है कि वीडियो रेगुलर डालूंगा। और रेगुलर वीडियो अपलोड करने से चैनल का जो ग्रोथ होता है दोस्तों, आप लाइव में आपको सामने डेमो हूँ, मेरे चैनल का आप ग्रोथ देख सकते हो। मैं कंटिन्यू छः महीना से रेगुलर वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, चाहे कुछ भी हो जाए। दोस्तों मैं बीमार नहीं होता हूँ, क्या मुझे बीमारी नहीं होता है, क्या मेरे घर में काम नहीं होता है, लेकिन फिर भी मैं एक वीडियो देता हूँ। क्यों देता हूँ? क्योंकि दोस्तों मैं अपना कंसिस्टेंसी को मेंटेनेंस करता हूँ। कैसे करता हूँ? मैं भी कभी बीमार हो जाता हूँ, दो दिन तीन रोज के लिए बीमार हो जाता हूँ, फिर भी मैं वीडियो आपको कैसे देता हूँ? आप मेरे चैनल पर देखना, प्रति एक दिन आपको वीडियो देखने को मिल जाएगा। क्यों देता हूँ, कैसे मेंटेनेंस करता हूँ, तो आपको ये पहले सोचना होगा कल मैं क्या वीडियो अपलोड करूंगा, कल वाला वीडियो आपको आज ही अपलोड कर देना होगा। दोस्तों कल जो आप जो अपलोड करने वाले हो वीडियो, उस वीडियो को आपको आज अपलोड करना है, उसको कल पब्लिक करना है। एक दिन एडवांस में चलो। और यहां तक अपना चार पांच वीडियो में पहले क्या करता था, अपना अनलिस्टेड में रखता था। अनलिस्टेड में क्यों रखता था? क्योंकि अगर मैं किसी दिन अगर बीमार हो जाता हूं, कोई इमरजेंसी काम से कहीं अगर मैं चल जाऊं, तो उस दिन उस वीडियो को सिर्फ पब्लिक कर दूं। तो मैं ऑलरेडी तीन चार वीडियो अपना अनलिस्टेड में रखता था, ताकि अगर किसी दिन अगर मैं वीडियो बना नहीं सकूं, कोई प्रॉब्लम से अगर मैं फंस जाता हूं, तो उस दिन उस वीडियो को पब्लिक कर दूंगा। तो आपको पहले ये करना है, अगर आपको चैनल का ग्रोथ चाहिए, अगर आपको स्टार्टिंग में कंसिस्टेंसी को मेंटेनेंस करना है, तो कम से कम तीन चार पाँच वीडियो आप अपने अनलिस्टेड करके रख दो, ताकि उस वीडियो को जिस दिन आप अगर काम नहीं कर पाए, कोई दिन अगर आप बीमार हो जाते हो, तो उस दिन उस वीडियो को पब्लिक कर दो। पब्लिक करने में कितना टाइम लगता है? सिर्फ दस सेकंड। तो ये हुआ कंसिस्टेंसी मेंटेनेंस करने का। तो पहला दोस्तों, आज के बाद आपको अपने चैनल पर कंसिस्टेंसी मेंटेनेंस करना है, रेगुलर वीडियो डालना है। अब जो बंदा रेगुलर वीडियो बना नहीं सकता है, जैसे कि बहुत सारे ऐसे कैटेगरी होता है जो कि डेली वीडियो नहीं बन सकता है, तीन दिन चार दिन में एक वीडियो रेडी हो सकता है, वो अपने चैनल पर तीन दिन चार दिन में प्रति एक तीन दिन चार दिन में अपना एक वीडियो अपलोड कर दें। अगर तीन दिन बाद अपलोड कर रहे हैं तो तीन दिन बाद आपको अपलोड कर देना, लेकिन आपको टाइम ज़्यादा नहीं करना, क्योंकि ऑडियंस आपके चैनल का आस देखता है कि कब वो बंदा वीडियो अपलोड करेगा, मैं देखूंगा। अगर अपने चैनल पर अगर आप गायब हो जाते हैं तो ऑडियंस भी निकल लेगा आपके चैनल से। तो आपको कंसिस्टेंसी मेंटेनेंस करना है, पहला काम ये करना अगर आपको चैनल का ग्रोथ चाहिए तो। अब दोस्तों आपको स्टार्टिंग में अपने चैनल पर आपको बकवास का वीडियो नहीं बनाना है। बकवास का वीडियो मतलब जैसे कि बिना सर्चेबल, दोस्तों यूट्यूब पर आप देखते होंगे बहुत सारे बड़े बड़े क्रिएटर कुछ भी वीडियो बना देते हैं तो उसका वीडियोस पर व्यूज आ जाता है। तो आप भी क्या करते हैं, उसका कॉपी करने लगते हो। वो कुछ भी वीडियो बनाता था, आप भी कुछ भी वीडियो बनाते हो, लेकिन आपका चैनल बिल्कुल नया है, आपको कोई भी ऑडियंस नहीं जानता है, आपको कोई पसंद भी नहीं करता है, तो आपको सर्चेबल कंटेंट पर पहले वीडियो बनाना। अब दोस्तों आप क्वेश्चन करेंगे कि सर्चेबल कंटेंट पर कितना वीडियो बनाऊं, तो आप मेरे चैनल को पहले देखना, आज से छः महीना से मतलब इधर छः महीना के बाद आज तक जितने भी वीडियो मैंने अपलोड किया हूँ छः महीना से इधर, तो आप उन वीडियो को देखना, ज़्यादातर आपको सर्चेबल वीडियो आपको पहले दिखाई देगा मेरे चैनल पर। दोस्तों आप देखो वहाँ पर ज़्यादा होगा सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाएं, तो व्यूज कैसे बढ़ाएं। जबकि दोस्तों जिस टाइम मेरे चैनल पर व्यूज आता था सौ दो सौ, उस टाइम अगर मैं कोई एक वीडियो बनाता था व्यूज कैसे बढ़ाएं ना, तो मुझे कमेंट पर क्या देखने को मिलता था पता है, भाई पहले अपना खुद का व्यूज बढ़ा लो, आपके चैनल पर क्या व्यूज आ रहा है तो अपना खुद का बढ़ा लो, उसके बाद हम लोगों को ट्रिक देना, ज्ञान देना है। तो मुझे भी ये कमेंट आता था, उस समय मुझे भी डिमोटिवेशनल फील होता था।
लोग मुझे भी बोलते थे कि भाई अपना पहले सब्सक्राइबर बढ़ा लो, अपना पहले व्यूज बढ़ा लो, लेकिन मैं सारा कमेंट को इग्नोर किया, कोई भी कमेंट को मैंने रीड नहीं किया। मैं देखा कि मुझे कंटेंट पर अपलोड करना है, कंटेंट पर फोकस करना है। तो मैंने लगातार सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाएं, तो व्यूज कैसे बढ़ाएं, यानी कि सर्चेबल कंटेंट, यूट्यूब पर वीडियो अपलोड कैसे करें, जो भी लोग सर्च करते हैं, लोग सर्च क्या करते हैं यूट्यूब पर, मैंने उसी कैटेगरी को पकड़ा, उसी टॉपिक को पकड़ा, सर्चेबल टॉपिक पर लगातार वीडियो बनाया। और बहुत सारे लोगों का कमेंट आता था कि भाई खुद का पहले व्यूज बढ़ा लो, खुद का सब्सक्राइबर बढ़ा लो, आपके चैनल पर व्यूज नहीं आ रहा तो मेरा क्या व्यूज आएगा। तो ऐसे भी कमेंट देखने को मिलता था। लेकिन दोस्तों एक दिन ऐसा आता है कि आपका चैनल का कोई वीडियो यूट्यूब के सर्च इंजन में रैंक करता है और मेरा एक वीडियो फंस गया कि सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाएं। अब दोस्तों उस दिन के बाद मेरे चैनल पर फिर से व्यूज इंक्रीज होना स्टार्ट हो गया। अब दोस्तों मेरे चैनल पर भी अच्छा खासा व्यूज आ रहा है। अब मैं अगर उस वीडियो बनाता हूँ सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाएं, व्यूज कैसे बढ़ाएं, तो सबसे ज़्यादा व्यूज मेरा उन्हीं वीडियोस पर आता है। और मुझे कोई भी बंदा आज बोल नहीं सकता है कि भाई पहले खुद का सब्सक्राइबर बढ़ा लो, खुद का व्यूज बढ़ा लो। क्यों नहीं बोल पाता है? क्योंकि एक दिन मैंने वो चीज़ सुन चुका हूँ ऑलरेडी, जो कि लोग बोल रहे थे मुझे पहले अपना खुद का बढ़ा लो। तो आपको क्या करना है, आपको सर्चेबल पर काम करना है ताकि आपका कोई वीडियो वायरल हो। अगर आप बिना सर्चेबल पर काम करते हैं तो आपको कोई भी वीडियो वायरल नहीं होगा, लेकिन अगर आप सर्चेबल टॉपिक पर वीडियो बनाते हैं तो हंड्रेड परसेंट आपका वीडियो वायरल होगा। और जिस दिन आपका एक वीडियो वायरल हो जाता है तो उस दिन आपका वीडियो वायरल होना स्टार्ट हो जाएगा। तो पहला काम यही, आपको कंसिस्टेंसी मेंटेनेंस करना है। दूसरा, सर्चेबल टॉपिक पर आपको वीडियो बनाना है। और दोस्तों आपको तीसरा काम क्या करना है, तीसरा भी आपको एक काम करना है कि सबसे अलग करना है। दोस्तों आपको किसी को कॉपी नहीं करना है, किसी को देख कर अगर आप कॉपी करेंगे तो चैनल नहीं चलेगा, क्योंकि ऑलरेडी उस प्रकार का बताने वाला तो है, तो आपका वीडियो को क्यों देखेगा। आप तो न्यू आदमी हो, आपको कोई जानता नहीं, पहचानता नहीं, तो आपका वीडियो क्यों देखेगा। अब मान लीजिए आप टेक्निकल योगी सर का कॉपी करना स्टार्ट कर दिया, मनोज दे का कॉपी करना स्टार्ट कर दिया, तो आपको वीडियो क्यों देखेगा। ऑलरेडी मनोज दे बताने वाला है ही, तो आपको किसी का कॉपी नहीं करना। आप मेरे वीडियोस को देखो, सबसे डिफरेंस में बनाया हूँ, सबसे अलग किया हूँ, इसलिए मेरे चैनल पर आज इतना सब्सक्राइबर बेस दिखाई दे रहा है, इतना व्यूज आ रहा है। तो सबसे आपको अलग करना है, आपको किसी का कॉपी नहीं करना। अलग आपको कैसे करना है, कहाँ से कंटेंट फाइंड करना है वो आप जानो। मैं कहाँ से फाइंड किया, मुझे कहाँ से पता चला, आपको दिमाग लगाना होगा जो कि मैं क्या कर सकता हूँ अलग, मुझे अलग किसी ना किसी टॉपिक पर वीडियो बनाना है, आपको ये देखना है, ठीक है ना। तो आपको सबसे अलग करना होगा। अगर आपको देखिए दोस्तों यूट्यूब पर बहुत ज़्यादा भीड़ है, तो आपको भीड़ से अगर अलग निकलना, आगे निकलना है तो आपको अलग करना होगा, तब आप यूट्यूब पर सक्षम हो पाएंगे, यूट्यूब पर आगे बढ़ पाएंगे। आपका चैनल का अगर ग्रोथ चाहिए तो सबसे अलग करना होगा। पहले स्टार्टिंग में सर्चेबल टॉपिक पर वीडियो बनाओ और अपने चैनल पर कंसिस्टेंसी मेंटेनेंस करके रखो। मैं जो आपको तीन काम बताया हूँ, अगर तीनों काम को अगर आप सही से कर लेते हो तो आपका चैनल का जो ग्रोथ होता है, अगर लगता है कि आपका चैनल डेड हो चुका है तो आपका चैनल दोबारा फिर से ग्रोथ हो जाएगा, जिस प्रकार से मैंने किया हूँ। बस यही एक तरीका है। बाकी दोस्तों बहुत सारे जो ट्रिक बताते हैं कि ऐसे करो डेड चैनल ग्रो हो जाएगा, कुछ भी काम नहीं करेगा। चैनल पर मेहनत करना होगा, उसके बाद ही आपका चैनल का ग्रोथ मिलेगा। सर्चेबल टॉपिक पर काम करो, कंसिस्टेंसी मेंटेनेंस करो और सबसे अलग करो। बाकी देखो आपका चैनल का ग्रोथ होता है कि नहीं होता है। लगातार आपको तीन महीना वीडियो अपलोड करना है, आंख बंद करके व्यूज आए ना आए, ऑडियंस देखे ना देखे, उससे मतलब नहीं, लेकिन आपको क्वालिटी के साथ कंटेंट बनाना है। करके देखो आपका चैनल का ग्रोथ हंड्रेड परसेंट होगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए सब्सक्राइब करना। चलिए मैं मिलता हूँ फिर किसी नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।